दोस्तों कंप्लीटली बात करने वाला हूं vodafone idea के स्टॉक के बारे में, डिटेल में डिस्कस करेंगे वन बाय वन सारी चीजों को और आपको जो है बताने वाला हूं आज के मूव की वजह यहां पे क्या रही। दोस्तों आज के अंदर, आज इंट्राडे की मैं बात करूं तो सिंगल डे के अंदर यहां पे 10% के राउंड का जो मूव है यहां पे स्टॉक ने दिया है। और कुछ इंटरेस्टिंग चीजें इस मूव से निकल के आती है गाइज, वो यहां पे आपको बताने की, समझाने की यहां पे कोशिश करूंगा। और आज ही के डे के अंदर स्टॉक के अंदर आप देखोगे तो 52 वीक लो 7.75 का यहां पे बनाता हुआ दिखा और यही 7.75 का लो है अपन ने इसी साल के अंदर एक बार पहले बनाते हुए देखा था, जिसके बारे में जो है मैंने आपको दो वीक पहले वीडियो बना के आपको डिटेल में बता दिया था और आपको बता दिया था कि कहां से जो है आपको मूव आ सकता है। मैं इस जो वीडियो है इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इस वीडियो को देखें, उसके बाद में जो है एक्यूरेसी का आपको अनुमान लग जाएगा कि किस टाइप की एक्यूरेसी है इस चैनल के ऊपर आपको मिलती है और देखने को हमेशा मिलती है। क्योंकि गाइज आप देख सकते हो जब से इसके अंदर बियरिश जो ट्राइंगल बना है, बियरिश जो है इसके अंदर पूरा का पूरा जो पैटर्न बना है पिछले एक साल से, उस टाइम से मैंने जो है प्रॉफिट बुकिंग के बाद में इस स्टॉक के अंदर कोई ऐसा चांस ही नहीं बना जहां पे मेरे को वीडियो बनाने का इसके अंदर मौका मिला। इसलिए जो है मैंने इस स्टॉक के ऊपर वीडियो बीच के दिनों में नहीं बनाया। लेकिन जहां पे जिस पॉइंट ऑफ व्यू पे, जिस पॉइंट पे मैंने व्यू बनाया, वीडियो बनाया है, उसके बाद में आप देख सकते हो स्टॉक के अंदर कैसा शानदार मूव है आपको देखने को मिल रहा है। और मैं आज डिटेल में डिस्कस करूंगा कि ये जो मूव है ये फर्दर कहां तक जा सकता है। लेकिन उससे पहले गाइस एक ही रिक्वेस्ट रहेगी आपसे, यही रिक्वेस्ट है, बोलने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, ये जो है ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा चाहिए गाइस। उसके बाद में अपन आ जाते हैं अपने चार्ट पे। सबसे मेन चीज यहां पे चार्ट ही है। पिछली बार भी मैंने बोला था टेक्निकल चार्ट कभी आपको जो है झूठ नहीं बोलता, गलत नहीं बोलता। यहां पे न्यूज जो है वो गलत हो सकती है, लेकिन टेक्निकल चार्ट उसके सिग्नल्स हैं वो आपको कभी भी गलत इंफॉर्मेशन यहां पे नहीं देंगे। थोड़ा सा दिमाग लगा के समझने की कोशिश करना, आपको सारी की सारी चीजें जो है यहां पे समझ में आ जाएंगी। अपन ने देखा यहां पे जो है प्रॉफिट बुकिंग अपन ने की, उसके बाद में अपन ने देखा इस स्टॉक के अंदर लगातार एक ऐसा बेयरिश जो मोमेंटम बना और लगातार स्टॉक जो है गिरता गया और वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम भी इसके अंदर लगातार यहां पे गिरता ही चला गया और यहां पे जो है अपना लोवेस्ट वॉल्यूम बना है, लेकिन उसके बाद में भी स्टॉक ने थोड़ा सा इंक्रीज दिखाया, लेकिन वॉल्यूम के अंदर कोई जो है इंप्रूवमेंट अपन को नहीं देखने को मिला। अब जो है आज के डे के अंदर अपन को एक अच्छा वॉल्यूम जो है वॉल्यूम यहां पे देखने को मिला और स्टॉक के अंदर लगभग 10% का इंक्रीमेंट इंट्राडे के अंदर अपन को देखने को मिला। तो अब इस चार्ट के अंदर देखो, मैं दो तीन चीजें आपको समझाने की कोशिश करूंगा। एक तो पैटर्न है, मैंने येलो लाइन आपको दिख रही होगी, थोड़ी जो येलो लाइन आपको दिख रही होगी, इसके अंदर जो है ये जो पैटर्न आपको दिख रहा है, ये वाला पैटर्न, ये वाला पैटर्न, ये पैटर्न, और आज इसी फर्स्ट स्क्वायर और ये जो है ये सेकंड स्क्वायर, यहाँ से जो है मूव आया सेकंड स्क्वायर से। इस, इस पॉइंट पे भी 7.75 का जो लो है वो यहाँ पे बनाया था और आज सेम इस पॉइंट पे भी 7.75 का जो लो है यहाँ पे स्टॉक ने बनाया है। तो आप देख सकते हो सेम पॉइंट पे सेम लो और वहीं से जो है स्टॉक के अंदर एक बड़ा मूव है आज अपन को देखने को मिला। ये हो सकता है कि आप इन चीजों पे जो है ध्यान नहीं दे पाओ, लेकिन आपको यहां पे देना पड़ेगा, आपको चीजें समझनी पड़ेगी। ये जो बना रहा है ये पैटर्न बोलते हैं डबल बॉटम पैटर्न। ये जो है ये फर्स्ट बॉटम और ये जो है सेकंड बॉटम। लेकिन डबल बॉटम पैटर्न कब बन पाएगा? अभी जो है डबल बॉटम पैटर्न की फर्स्ट स्टेज क्लियर हुई है, लेकिन पूरा का पूरा double bottom, double bottom pattern है वो तब यहां पे क्लियरिफाई होगा जब स्टॉक इस जो रेजिस्टेंस है इस रेजिस्टेंस को यहां पे ब्रेक करे। और ये रेजिस्टेंस है गाइस दस रुपए का, टेन रुपीज का जो रेजिस्टेंस है, जब तक इसको ब्रेक नहीं करेगा ये डबल बॉटम पैटर्न नहीं बनेगा। मैं ब-, दोबारा बोल रहा हूं आपको कि ये डबल बॉटम पैटर्न के संकेत दे दिए हैं, लेकिन डबल बॉटम पैटर्न तभी बनेगा जब ये दस रुपए के जो रेजिस्टेंस है उसको ब्रेक करेगा। गाइज यहां पे दस रुपए का रेजिस्टेंस आप देख सकते हो, पिछली बार यही इसी रेजिस्टेंस से जो है अपने स्टॉक के अंदर जो है वापस डाउन साइड मूव दिया था। अब डबल बॉटम पैटर्न आप बोलोगे क्या होता है डबल बॉटम पैटर्न? तो जब भी डबल बॉटम पैटर्न बनता है, जब कंफर्म हो जाता है कि डबल बॉटम पैटर्न यहां पे जो है स्टॉक के अंदर बन चुका है, वो यहां पे जो है वो आपको बताता है ट्रेंड रिवर्सल। ट्रेंड रिवर्सल यहां पे बताता है। पिछले एक साल के अंदर आप स्टॉक के अंदर देख रहे हो कैसा ट्रेंड है, वो है डबल टॉप पैटर्न। पैटर्न जो है वो अपन ने स्टॉक के अंदर देखा था, डबल टॉप पैटर्न। उस डबल टॉप पैटर्न के बाद में स्टॉक के अंदर कौन सा, अ, जो यहां पे बना, वो बना बियरिश जो है रिवर्सल है, वो यहां पे अपन को देखने का मिला। पहले बुलिश था स्टॉक, लेकिन डबल टॉप पैटर्न बनाया और उसके बाद में स्टॉक जो है वो बियरिश हो गया। अब जो है अब अपन को यहां पे ट्रेंड रिवर्सल के यहां पे साइन जो है वो दिख रहे हैं, और वो साइन है वो कंफर्म कब होंगे, मैं आपको दोबारा बोल रहा हूं, वो कंफर्म तब होंगे जब टेन आर एस दस रुपए का जो, अ, इसका रेजिस्टेंस है उसको स्टॉक ब्रेक कर पाएगा। अगर उसको ब्रेक करता है तो यहां पे जो है ये स्टॉक बहुत ही शानदार हाइज है वो बनाता हुआ दिख सकता है आने वाले टाइम में, और ट्रेंड रिवर्सल है दिख सकता है। जब भी ट्रेंड रिवर्सल होता है तो वो ऐसा नहीं है एक दो दिन के लिए होता है, वो चलता है तीन महीने, चार महीने, पांच महीने तक लगातार जो है वो ट्रेंड आपको अपसाइड में, अगर, अ, ट्रेंड रिवर्सल हुआ तो अपसाइड में चलता है, और बियरिश के अंदर हुआ तो बियरिश में चलता है। ये बार बार मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। और अभी तक जो न्यूज की बात कर रहे हैं, जो लोग बोल रहे हैं कि सऊदी से जो फंड है उसकी न्यूज बोल रहे हैं, कुछ और न्यूज आ रही है, लेकिन अभी तक कोई भी गाइज मैं बता दूं आपको कंफर्म न्यूज है आज के डे के अंदर vodafone idea में जो है नहीं आई है। अभी तक कोई भी पब्लिक डोमेन में जो न्यूज ऐसी नहीं आई है। जब अगर न्यूज आएगी तो सबसे पहले जो है आपको इन्फॉर्म करने वाला मैं ही होऊंगा। ये आपको मैं आपको बता रहा हूं इस चैनल के अंदर। तो दोस्तों आपसे यही रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में ये जो वीडियो है ये शेयर करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हैं वो बेनिफिट हो सकें इस पैटर्न से और जो है पैनिक में होकर यहाँ पे लॉस ना कर ले अपना। थैंक यू दोस्तों।